जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Adipurush के रिव्यूज़ निकलकर सामने आने लगे हैं और अगर अभी तक आपको नहीं पता चला है कि ये मूवी कैसी है तो मैंने भी अपने चैनल के ऊपर रिव्यू डाल दिया है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप बिना कुछ देखे ही, आ, रिव्यू जानना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको इस समय ट्विटर का रुख कर लेना चाहिए। ट्विटर पर इस समय जो बवाल कटा हुआ है, जो बवाल मचा हुआ है, वो लिटरली बताने के लिए काफ़ी है कि कैसे कहीं ना कहीं Adipurush के मेकर्स ने प्रभु श्री राम के नाम पर हमारे साथ धोखा किया है। अगर ये मूवी देखते समय आपको उन्नीस सौ बयानवे में आई लेजेंड ऑफ लॉर्ड रामा याद नहीं आती है एनिमेटेड मूवी, तो शायद ऐसा है कि आपने वो मूवी भी नहीं देखी होगी। उस डेढ़ से पौने दो घंटे की मूवी में जिस प्रकार से संपूर्ण रामायण का एक समावेश दिखाया गया था, उसके सामने ओम राउत की Adipurush कुछ भी नहीं है। ना तो इसका सिर है, ना तो इसका पैर है, कहानी के नाम पर यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बीच में से कहानी शुरू कर दी गई है। आप तो ये सोचिए कि इसमें जो सीता स्वयंवर था वो तक नहीं रखा गया है, जो कि रामायण का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। इसके अलावा भरत मिलाप, ये भी कुछ नहीं दिखाया गया, मतलब बचपन तो पूरा का पूरा ही मिस कर दिया गया है। ऐसे में पब्लिक जो है कहीं ना कहीं इस Adipurush movie से कनेक्ट कर नहीं पाई। संवादों की भारी कमी थी, मतलब कि जितने भी इमोशनल डायलॉग्स हमने रामानंद सागर की रामायण में देखे थे, जिसमें कि हर एक रिश्ते के संदर्भ को हमें बताया गया था, वो चीज़ भी यहाँ पर कहीं नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये कि आपको यहाँ पर लक्ष्मण के रोल में, अ, सनी सिंह जो हैं उनको देखकर काफ़ी हैरानी होगी कि आखिर इनने ऐसा क्या काम किया है पैसे कम लेने के अलावा कि इनको इस मूवी में कास्ट किया गया है। जाहिर सी बात है कृति सेनन ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने की कोशिश करी है, लेकिन उनसे वो कोशिश हो नहीं पाई है एक्टिंग करने की। इसके अलावा प्रभास ऐसे एक्टर बनकर उभरे हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा फीस ली है गेस्ट अपीयरेंस के लिए, क्योंकि यहाँ पर वीएफएक्स साफ तौर पर कलाकारों के ऊपर भारी पड़ता हुआ दिखा है। बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं ट्विटर की तरफ और देखते हैं कि वहाँ पर इस मूवी को लेकर किस तरह का माहौल बना हुआ है। तरण आदर्श से ही शुरुआत करेंगे, क्योंकि तरण आदर्श के जो रिव्यूज़ रहते हैं वो काफ़ी पब्लिक देखती है और उनका जो है उनका भी रिव्यू जो है सामने निकल कर आ गया है और आप यकीन मानिए उनका जो रिव्यू है वो भी काफ़ी ज़्यादा मतलब, मतलब ऐसा ही है जो काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए तरण आदर्श ने लिखा है one word review Adipurush disappointing, one and half star दिया है। Adipurush is an epic disappointment, just doesn't meet the mammoth expectations. Director Om Raut had a dream cast and a massive budget on hand, but creates a huge mess. Om Raut के हाथ में ड्रीम कास्ट तो थी नहीं, सिर्फ प्रभास को लिया था उन्होंने ड्रीम कास्ट के नाम पर, बाकी सबके, आ, बाकी सबको देखकर ये ऑब्वियसली समझ में आ रहा था कि अब बाकी जगहों पर कॉस्ट कटिंग करी गई। मतलब सपोर्टिंग कास्ट लिटरली टैटू बनाकर घूम रहा है इंद्रजीत, मतलब हद हो गई यार। कुंभकर्ण के तो डायलॉग्स ही नहीं थे, क्या बोलूं। इन्होंने लिखा है कि Ramanand Sagar's Ramayan was a success because he made it due to devotion. Adipurush is a failure because it was made only to mint money. और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि वो शायद पैसा भी खींच नहीं पाएंगे। आ, Taran Adarsh giving one and half star to Bhushan Kumar movie Adipurush. मुझे नहीं लगता उनकी हालत ऐसी हुई होगी, क्योंकि लिटरली मूवी बहुत घटिया है। Just a fan, it's time for Prabhas to call Om Raut in his room and give the belt treatment. Help Prabhas ने लिखा, it seems like people on Twitter are just mocking the film by looking at the leaked pictures of Adipurush. भाई मैं देख के आया हूँ लिटरली वो तीन घंटे, जी हाँ one seventy nine minutes to be precise की ये मूवी है।
और इस मूवी को देखकर जो सर दुखाया ना, मतलब पहला हाफ तो चलो फिर भी एक बार आप झेल लोगे कि यार सेकंड हाफ में कुछ अच्छा होगा, लेकिन सेकंड हाफ में तो बस आप यूँ समझ लीजिए कि च्युइंगम को यूँ खींचा गया और कुछ भी नहीं, लिटरली कुछ भी नहीं। लॉटरी एक्सपायर्ड ऑफिशियली वेदुखांस के बाप अंटमल्ली, वाह। Six hundred crore film V F X, मतलब थोड़ा और यहाँ पर प्रमोशन हो जाता, थोड़ा और यहाँ पर मेकअप हो जाता तो यहाँ पर तो शायद प्रभु श्री राम का धर्म ही बदल जाता। अ, पूजा सांगवान ने लिखा है कि thank you for reviewing it honestly, with such dialogues people can not expect any movie based on Ramayan. Literally ये डायलॉग्स भी ज़रा आप सुनिए। अ, इन्होंने क्या लिखा है, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, जलेबी तेरे बाप की, तेरी बुआ का बगीचा है क्या जो तू आ, हवा खाने चला है, जो हमारी बहनों के हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे, आप अपने काल के लिए कालीन बिछा रहे हैं। मतलब ये डायलॉग्स लिटरली सुनकर वहाँ पर ऐसा दिमाग खराब हो रहा था ना कि यार ये करना की कोशिश क्या कर रहे हो तुम लोग। नीलेश ने लिखा है, two of my friends actually like the film, I booked for nine P M show, no matter how many times you give less ratings to Prabhas he will be big at the box office. अरे बिल्कुल होगा भाई, राधे श्याम को भी ऐसा ही हुआ था और बाद में क्या हुआ उस मूवी का ये हम सभी ने देखा। इनने क्या लिखा है भैया, this picture makes sense now cause how frustrated Prabhas was after seeing the content of Adipurush. भाई शूट तो इनने भी किया होगा, कहानी नरेशन तो इन्होंने भी सुना होगा, तब कहाँ गया था इनका ये पूरा दिमाग, अब कमरे में बुलाकर क्या उखाड़ लेंगे। जीसस केम इन Adipurush, आ, कुत्ता मुैया रपुका। <laughs> Akshay Kumar leak cameo in Adipurush. Will Adipurush crash on Monday? Yes yes, 73% बोल रहे हैं येस। इनने क्या लिखा है, ये 3 स्टार दिए मयंक ने, the same person give 3 stars to किसी का भाई किसी की जान। यार वो फिर भी थोड़ी बहुत ऐसी थी कि हाँ इसे तो एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेशंस थी ही नहीं, पर Adipurush से लोगों को बहुत उम्मीदें थी जो कि टूटी हैं। ये तो साला होना ही था। ये देखो ये मसाज वाला सीन क्या चल रहा है यार, ये क्या है भैया, आइए आपका इंतज़ार था, नोलन टू राउत, क्रिस्टोफर नोलन है क्या, लॉन्चिंग स्टार, ये हमारा मतलब का नहीं है। प्रियंका लिखती हैं, तेरे बाप का कपड़ा तेरे बाप का तो जलेगी तेरे बाप की, ये डायलॉग Adipurush में श्री हनुमान जी के किरदार से बुलवाया गया है। डायलॉग लिखे मनोज मुंतशिर शुक्ला जी ने। अब बताइए इन्होंने क्या कसर छोड़ रखी है सनातन धर्म का अपमान करने में। मतलब आप समझिए मनोज मुंतशिर जी भी लगातार जो हैं ब्रूस वेन का और पढ़ लें, didn't receive the blackmailed amount I no review in entire India, this last review it sounds like vengeance. ऐसा नहीं है। ये देखिए मनोज मुंतशिर भी अब ट्रेंड कर रहे हैं क्योंकि इन्होंने ही डायलॉग लिखे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ सीन्स भी दिखाए गए हैं। ये Manoj Muntashir before writing dialogues for Adipurush, कुछ ऐसा ही हाल था। Manoj Muntashir and Om Raut after Adipurush release. मतलब ये सीन ज़्यादा अच्छा लग रहा है यार। मतलब अ, अशोक वाटिका तो कहीं दिखाई ही नहीं दी, ऐसा लग रहा है गेम ऑफ थ्रोन्स के सेट पे जाकर बैठा दिया माता सीता को और बोला चलो भैया एक्टिंग शुरू करो।
कार्टून कॉर्नर, क्या बताओ, कुछ भी कुछ भी कर दिया है यार। What an insult of Hinduism and Ramayana by Prabhas. See this two decade old movie and VFX, but about what about 600 CR VFX. अच्छा, और भी कुछ चीज़ें ट्रेंड कर रही हैं, जैसे कि सैफ अली खान भी ट्रेंड कर रहे हैं। ये तो अपने रावण वाले लुक को लेकर कर रहा है और इसको लेकर विवाद होना ही था, क्योंकि ट्रेलर में मेकर्स ने जिस खूबसूरती से इस किरदार को छुपाया था ना, तभी डाउट हो गया था कि यहाँ पर ज़रूर कुछ ना कुछ कर्मकांड होने। लाख बुराइयाँ थी मुझमें पर मैंने छपरी नहीं था। अच्छा, ये जो कट दिख रहे हैं ना, ये कट भाई साहब को वेल्डिंग के कारण आए हैं। मूवी में एक सीन है जहाँ पर ये वेल्डिंग करते हुए दिखाई देते, बाकायदा वेल्डिंग वाला मास्क पहनकर। हद ही हो गई यार, क्या बनाया है साला। ये देखो एक्टिंग और V F X Ravan from hell after watching Saif Ali Khan and Adipurush. बहुत बुरी हालत है यार, कौन है ये बहरूपिया, पता लगाओ भाई, मतलब सही में यार। तो इस तरीके से लगातार अब ट्रोलिंग हो रही है Adipurush के ट्विटर के ऊपर। मतलब यहाँ पर कोई अच्छी बात नहीं कर रहा है इस मूवी को लेकर, बल्कि चाहे डायलॉग्स की बात हो चाहे गेटअप की बात हो, एक बार फिर से वही सब चीज़ें हमारे सामने आके, भूतकाल की जो चीज़ें थी वो हमारे सामने आके खड़ी हो गई हैं, जिनको कि हमने टीज़र में देखा था और टीज़र में देखकर आलोचना भी बड़ी बड़ी करी थी। अब यहाँ पर एक बात और लोगों के बीच में ज़रूर आनी चाहिए कि आखिर मेकर्स 600 करोड़ रुपए खर्च कहाँ करके चले गए। 600 करोड़ रुपए कोई छोटी मोटी रकम तो होती नहीं है, अच्छी खासी बड़ी रकम होती है। और हमने देखा है कि इस प्रकार से कई सारी छोटी बजट की मूवी, चाहे हम कांतारा ले लें, चाहे हम अभी एक हाल ही कार्तिकेय 2 का भी ग्राफिक्स ले लें, उससे थोड़े ही ठीक ग्राफिक्स थे इन लोगों के। तो ऐसे में एक बड़ा और व्यापक सवाल उठता है कि आखिर इन्होंने 600 करोड़ रुपए खर्च कहाँ किए हैं, क्योंकि ये Adipurush कहीं से कहीं तक भी रामायण तो लगी नहीं। हाँ, अगर आप इस मूवी को रामायण के तौर पर ना देखें तो शायद आपको थोड़ी सी कम डिसअपॉइंटमेंट होगी, लेकिन उसके बावजूद भी डिसअपॉइंटमेंट तो ज़रूर होगी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।